Hello students, how are you doing? पिछला वीडियो देखा होगा, I hope समझ में भी आया होगा। हमने देखा था geometric meaning of zero of a linear polynomial. Linear polynomial हमने पिछले वीडियो में कवर किया था। इस बार हम लोग बात करेंगे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल पता है सभी को क्या होता है? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में डिग्री क्या होती है? Degree two. जैसे कोई एग्जाम्पल देना हो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का तो x square minus seven x plus nine, है ना। x की इसमें डिग्री क्या है? x का मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम पावर यहाँ पे आ रहा है, मैक्सिमम पावर है टू, डिग्री टू है। डिग्री टू मतलब quadratic polynomial, as simple as that. लेकिन स्ट्रेट लाइन का तो हमने देख लिया था आराम से, एक स्ट्रेट लाइन बनती है, लीनियर पॉलिनोमियल की एक स्ट्रेट लाइन बनती है और एक्स एक्सिस से इंटरएक्शन हम लोग निकाल लेते हैं। पिछले वीडियो में जो देखा था हमने ग्राफ, है ना, इस तरह का ग्राफ था, रेड वाली लाइन बनी थी लीनियर पॉलिनोमियल के लिए। पॉलिनोमियल उस समय हमारे पास था y is equal to x seven x minus fourteen, है ना। बहुत ही आसानी से इसको हमने कर दिया था। एक स्ट्रेट लाइन बनी थी, एक्स एक्सिस से इंटरसेक्शन पॉइंट निकल गया था और जीरो ऑफ the polynomial का मतलब वही था, इंटरसेक्शन पॉइंट। लेकिन जब हम लोग क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल की बात करते हैं तो स्ट्रेट लाइन तो बनेगी नहीं। स्ट्रेट लाइन बनेगी नहीं तो क्या बनेगा, और जो भी बनेगा उस पर जीरो का मतलब क्या हो सकता है, ये सारे क्वेश्चंस हम लोग इस वीडियो में कंसिडर करेंगे। इंटरेस्टिंग होगा, बड़ा मजा आने वाला है देखने में। अगर स्ट्रेट लाइन नहीं हो तो किस तरह की लाइन बन सकती है? लाइन तो हमेशा स्ट्रेट होती है, है ना। चलो ज्यादा डिस्कस नहीं करते, एक्चुअल में करके देखते हैं तो अच्छे से समझ में आएगा। हमारे पास क्वेश्चन स्क्रीन पे है, क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल एक दिया है x square minus three x minus four, ठीक है। इस पॉलिनोमियल के साथ अब हमें पता है कि स्ट्रेट लाइन नहीं बननी है तो दो पॉइंट से तो काम चलेगा नहीं, तो हमें ग्राफ तो इसी का बनाना है, y is equal to x square minus three x minus four, graph तो इसी चीज का बनना है। लेकिन परेशानी यह है कि स्ट्रेट लाइन नहीं बनेगी। स्ट्रेट लाइन नहीं बनेगी तो दो पॉइंट से काम नहीं चलेगा। स्ट्रेट लाइन में तो बहुत आराम से दो पॉइंट हमने लिया था, काम बन गया था। इस बार दो पॉइंट से काम नहीं चलेगा, इसलिए मैंने पहले से एक टेबल बनाकर रखी है, x और x के लिए करस्पॉन्डिंग y की वैल्यू निकालेंगे। Y की वैल्यू कैसे निकालेंगे? पॉलिनोमियल में x की वैल्यू डाल करके y की वैल्यू निकाल देंगे हम लोग। तो इतनी सारी वैल्यूज के लिए हम लोग निकालेंगे y की वैल्यू। देखो अब ये कहाँ से आया है, इसमें कुछ रैंडम रैंडमली मैंने ले लिया है। जीरो से स्टार्ट किया है, जीरो से प्लस में one two three four five तक आ गए हैं और माइनस में भी एक दो पॉइंट ले लिए। कुछ इसमें ट्रिक नहीं है, सिर्फ कुछ एक वैल्यूज ली है, उस वैल्यूज के साथ हम लोग y की वैल्यू निकाल देंगे। तो जब x की वैल्यू टू रखते हैं तो y क्या होगा, x is equal to two, y क्या होगा, देखो y निकालना होगा, बहुत तेजी से निकालना होगा, लेकिन अभी हम लोग चूंकि सीख रहे हैं इसलिए धीरे धीरे मैं निकाल के दिखाता हूँ। इसमें x की वैल्यू टू डाल देंगे तो क्या आ जाएगा, two square minus three into two minus four, क्या हो जाएगा, four minus six minus four is equal to minus six. तो माइनस टू पे वैल्यू आ गई माइनस सिक्स। ठीक है, माइनस का ध्यान रखना है, माइनस भूलोगे काम खराब होगा। X is equal to two पे y की वैल्यू आ गई माइनस सिक्स, सॉरी ये तो प्लस टू के लिए निकाल दिया था ना हमने वैल्यू। देखो इस तरह की मिस्टेक्स नहीं करनी है तुम्हें, तुम कहोगे एग्जाम में होगा गलती होगी। ये प्लस टू के लिए वैल्यू निकली है, प्लस टू पे आया है वैल्यू माइनस सिक्स। ठीक है, एक लाइन से चलते हैं, पहले माइनस टू का निकालते हैं। X की वैल्यू जब हम लोग माइनस टू देंगे, y की वैल्यू क्या आएगी, minus two square minus three into minus minus four, क्या होगा, four plus six minus four. तो टू पे वैल्यू क्या आ गई, माइनस टू पे वैल्यू आ गई प्लस सिक्स। ठीक है, वैल्यू निकालने में तो कोई परेशानी नहीं हो रही है, अगर हो रही है तो धीरे धीरे सीख जाना। देखो अभी बहुत सारी वैल्यूज निकालनी है हमें। X is equal to minus one पे वैल्यू निकालेंगे तो x is equal to minus one पे निकालेंगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, माइनस वन का square minus three into minus one. देखो माइनस डालना है हर जगह, माइनस मिस नहीं करना है। माइनस फोर क्या आएगा, one plus three minus four equal to क्या आ गया, जीरो। जीरो आ सकती है वैल्यू, y की वैल्यू जीरो आ सकती है। तो एक जीरो, ये माइनस वन हमारा एक जीरो है, ये तो हमें पता चल गया। जीरो इसी को बोलते थे ना, जहां पे y की वैल्यू जीरो हो जाए, x की जिस भी वैल्यू के लिए y की वैल्यू जीरो हो जाए उसको हम लोग कहते थे जीरो ऑफ the polynomial. तो हमें एक जीरो तो मिल गया है, लेकिन ज्योमेट्रिकली इसकी मतलब सीखनी है, समझना है हमें। तो चलो ठीक है, ग्राफ पहले प्लॉट करते हैं, उसके बाद समझते हैं क्या होता है इसका मतलब। X की वैल्यू जीरो डालेंगे, x की वैल्यू जीरो डालेंगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर मतलब zero square minus three into zero minus four, क्या हो गया, zero minus four is equal to minus four. तो जीरो पे वैल्यू आ गई माइनस फोर। ठीक है, उसी तरह से x is equal to one पे वैल्यू निकालनी है।
x is equal to one पे जब वैल्यू निकालेंगे तो y क्या आएगा, one square minus three into one होगा। इस बार माइनस वन नहीं है, देख रहे हो, पिछली बार हमने माइनस वन किया था, इस बार करना होगा प्लस वन। तो क्या आएगा, one minus three minus four, इसकी वैल्यू क्या होगी, माइनस सिक्स। ठीक है, टू पे भी माइनस सिक्स आ चुका है हमारे पास वैल्यू, टू पे भी वैल्यू माइनस सिक्स हमारे पास आ चुकी है। X is equal to three की जब बात करेंगे हम लोग तो x is equal to three जब डालेंगे तो y की वैल्यू क्या आएगी, three square minus three into three minus four, मतलब nine minus nine minus four is equal to minus four. तो थ्री पे हमारी वैल्यू आ गई माइनस फोर। उसके बाद आगे आ जाओ, x is equal to four पे वैल्यू निकालनी है, x is equal to four पे वैल्यू निकालना, क्या आएगा, y is equal to four square minus three into four minus four is equal to sixteen minus twelve minus four is equal to zero. तो ये भी हमें एक जीरो मिल गया। X की वैल्यू जैसे y की वैल्यू जैसे ही जीरो मिल गई, मतलब जीरो ऑफ the polynomial हमें मिल गया। मतलब यहां तक में ये तो दिख गया कि कम से कम दो बार x axis से मिलेगा ये लगाए। चलो और देखते हैं अच्छे से। X की वैल्यू जब फाइव रखते हैं, y की वैल्यू क्या होगी, five square minus three into five minus four is equal to twenty five minus fifteen minus four, ये क्या होगा, minus six, sorry plus six आएगा ना इस बार, प्लस सिक्स। यहाँ पे वैल्यू आ गई हमारी सिक्स। ठीक है, तो हमें कुछ पॉइंट्स मिल चुके हैं। अब इसको प्लॉट करना है। प्लॉट करने के बाद ही हमें पता चलेगा कि क्या होगा, है ना। अभी देख के कुछ पता चल रहा है, वैल्यू पहले प्लस सिक्स थी, फिर जीरो हो गई, फिर माइनस फोर हो गया, फिर माइनस सिक्स हो गया, फिर से माइनस सिक्स हो गया, उसके बाद फिर माइनस फोर, फिर जीरो, फिर सिक्स। मतलब सिमेट्रिक तो है, देखो यहाँ पे सिक्स है, यहाँ भी सिक्स है, यहाँ जीरो है, यहाँ भी जीरो है, यहाँ माइनस फोर है, यहाँ भी माइनस फोर है, यहाँ माइनस सिक्स है, यहाँ भी माइनस सिक्स है। मतलब सिमेट्रिक तो है, सेम वैल्यूज आ रही है, लेकिन क्या हो रहा है, कैसा ग्राफ बनेगा पता नहीं है। प्लॉट करके देखते हैं। प्लॉट करने के लिए हमें क्या करना होता है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस चाहिए होती है, जो कि मैंने यहाँ बना रखी है। ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। यहाँ तक मैं पहले से बना रखा था, अब इसको लेबल कर देते हैं, है ना। ये एक्स एक्सिस होगी, ये नीचे और ऊपर वाई एक्सिस हो गया।
ठीक है। अब ये देखो point one two three four five six seven eight, इधर minus one minus two minus three minus four minus five. Y axis पे आएंगे तो plus one plus two plus three plus four इस तरह से, और नीचे जाएंगे तो minus one minus two minus three minus four minus five इस तरह से। मतलब कि हमारा पॉजिटिव वाई ऊपर की तरफ होता है और पॉजिटिव एक्स इस तरफ होता है। स्टैंडर्ड सभी को पता है, जिन्होंने पिछला वीडियो देखा है उनको सब कुछ अच्छे से पता है। अब हम लोग पॉइंट्स को प्लॉट करते हैं। रेड कलर से मैं प्लॉट करता हूँ। पहला पॉइंट है minus two comma six, minus two comma six. X axis पे वैल्यू लेनी है, माइनस टू कहाँ पे है, यहाँ पे माइनस टू, माइनस टू पे वाई की वैल्यू किधर है, सिक्स, ऊपर की तरफ है सिक्स। तो ये वन लिख दूं क्या, one two three four five six, ये वाला पॉइंट है, ये पॉइंट है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है, minus one comma zero, minus one यहाँ पे है, जीरो भी यहीं पे है, माइनस वन कॉमा जीरो यह पॉइंट है, ठीक है। तीसरा लो zero comma minus four, zero zero यहाँ पर है, माइनस फोर, एक दो तीन चार, ये पॉइंट है, ठीक है। उसके बाद क्या है, one comma minus six, one यहाँ पे है, माइनस फाइव माइनस सिक्स, ये पॉइंट है। क्लियर? पॉइंट्स कैसे कैसे निकलते जा रहे हैं दिख रहे हैं, लिखते जाओ क्या मैं। ये था माइनस टू कॉमा सिक्स, ये पॉइंट था माइनस वन कॉमा जीरो, ये पॉइंट था जीरो कॉमा माइनस फोर, ये पॉइंट था वन कॉमा माइनस सिक्स, ठीक है, ये वाला पॉइंट है ये। उसके बाद क्या है, टू कॉमा माइनस सिक्स, तो यहीं पे रहेगा, है ना, ये पॉइंट है टू कॉमा माइनस सिक्स। उसके बाद है थ्री कॉमा माइनस फोर, ये पॉइंट होगा थ्री कॉमा माइनस फोर, यहाँ पे लिख देता हूँ थ्री कॉमा माइनस फोर। उसके बाद क्या है, four comma zero, one two three four, ये वाला पॉइंट है, है ना, इसकी वैल्यू क्या है फोर कॉमा जीरो और फाइव कॉमा सिक्स, फाइव पे जब आएंगे तो one two three four five six, ठीक है, फाइव कॉमा सिक्स। ये हमारे सारे पॉइंट्स मिल गए। कैसे मिल रहे हैं, एक दो तीन चार। तो मैं पहले थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि अच्छे से दिखे। कंप्यूटर जी इसको बड़ा कर दो, ये देखो अब हमारा काम हो चुका है, नंबर्स का काम हो चुका है। अब हमें सिर्फ ग्राफ को प्लॉट करना है। देखो दिख रहा है सब कुछ, मतलब क्या होना है, हमारा ग्राफ यहां से चालू होगा, यहां से चालू होकर के पहले ये इस पॉइंट पे आएगा, है ना, उसके बाद फिर कहाँ जाएगा, ये इस पॉइंट पे आ जाएगा, उसके बाद फिर ये माइनस सिक्स वाले पॉइंट पे आएगा, फिर यहाँ से घूम जाएगा, यहाँ से यूं, फिर ये ऊपर घूम गया, अब ऊपर की तरफ जा रहा है, देख रहे हो रास्ते में से पॉइंट्स मिलते चले जा रहे हैं। फिर ये वापस ऊपर चला जाएगा, इधर भी कुछ ऊपर से ही आया होगा ये इस तरह से। ये हमारा किस तरह का ग्राफ बना, यू, यू थोड़ा सा फैला हुआ है, कुछ इस तरह का है, यू नहीं है, यू से थोड़ा सा फैल गया। समझ में आ रही बात, कैसा ग्राफ बन रहा है, कैसे बना ग्राफ, पहले तो ग्राफ कैसे बना और फिर किस तरह का ग्राफ बना। ग्राफ हमारा you, exact you नहीं बना है, यू थोड़ा सा यू फैला हुआ है। क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल अगर कोई भी हम लोग लेते हैं तो ग्राफ इसी तरह का बनेगा। ये थोड़ा, ये यू नहीं बनेगा इस तरह का, थोड़ा सा यू फैल जाता है, वी नहीं बनता है, नीचे पॉइंट नहीं हो रहा है, देख रहे हो यहाँ पे आराम से ये घुमा है, यहाँ पे पॉइंट नहीं बन सकता है, वी भी नहीं बनेगा, यू भी नहीं बनेगा, यू और वी के बीच में थोड़ा सा फैला हुआ कुछ इस तरह का बनेगा। ठीक है, अगर चाहो तो दूसरे एग्जाम्पल लेके खुद ट्राई कर सकते हो, नहीं तो मैं भी एग्जाम्पल्स दूंगा और आगे के वीडियोस में और भी एग्जाम्पल्स लेकर के हम लोग इसको सीखेंगे। लेकिन अभी हमें सीखना यह है कि क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल को जब हम लोग लेते हैं तो यू नहीं, इस टाइप का ग्राफ बनता है। और ये ग्राफ एक्स एक्सिस से कितनी बार मिला, दो बार मिला, एक बार यहां पर, एक बार यहां पर, है ना। एक्स एक्सिस से ये दो बार मिल रहा है, एक बार यहां पर और एक बार यहां पर। तो ये दोनों क्या होंगे, जीरो ऑफ the polynomial, दोनों के दोनों ही जीरोस होंगे, यह भी हमें पता है। और एल्जेब्रिकली भी हम लोग देख चुके थे जीरोस दो बार निकलते हैं, देखे थे यहाँ पे एल्जेब्रा में भी दो जीरो निकल रहे थे। एल्जेब्रा से जीरो कहाँ पे है यह निकालना काफी मुश्किल होगा, लेकिन जब हम लोग ग्राफ बनाएंगे तब तो आराम से दिख जाएगा, है ना। एक जीरो यहाँ निकल रहा था, एक जीरो यहाँ निकल रहा था। सेम चीज हमारी ग्राफ में भी आई है, माइनस वन और प्लस फोर पे मीट हुआ है ना, माइनस वन, ये माइनस वन था और ये प्लस फोर था, था ना। पेपर पे एक बार खुद से बनाओगे ग्राफ तो बहुत अच्छे से समझ में आएगा। इस तरह का हमारा ग्राफ बनता है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का। तो यह जो ग्राफ बना इस तरह का, क्यों, इसका नाम क्या है, पैराबोला। ये इस ग्राफ का नाम है पैराबोला, इसको बोलते हैं पैराबोला। क्या बोला, पैराबोला।
इस तरह की चीज को, इस तरह के ग्राफ को हम लोग बोलते हैं पैराबोला। ये क्या होता है ये मत पूछना, ये बस इसी ग्राफ का नाम है पैराबोला, ये इस ग्राफ का नाम है और कुछ नहीं होता है पैराबोला। मैथ का ही एक नाम है, ये इंग्लिश का वर्ड नहीं है, मैथ में ही आता है ये पैराबोला। इस तरह की चीज को बोलते हैं। समझ में आ रहा है पैराबोला क्या होता है? तो देखो अब ग्राफ तो इसी तरह का बनेगा हमारा पैराबोला का, लेकिन लेकिन ये उल्टा भी बन सकता है। कभी कभी ऐसा भी होता है जब ये उल्टा बन जाता है। उल्टा बनने में कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए। जैसे ये ऊपर की तरफ हमने यू बनाया, अब हम लोग Maths की बात कर रहे हैं, प्लस को माइनस कर देंगे अगर इस ग्राफ में, देखो यहाँ पे देखो ऊपर सब पॉजिटिव है, नीचे सब नेगेटिव है, तो अगर कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा करके प्लस को माइनस कर दिया, माइनस को प्लस कर दिया, कुछ भी करके अगर कर देते हैं ऐसा तो उलट जाएगा ना, ये पैराबोला पलट जाएगा, है ना जी। माइनस वाली सारी चीजें ऊपर चली जाएंगी, प्लस वाली सारी चीजें नीचे चली जाएंगी। तो ये ग्राफ दोनों तरह का बन सकता है, ये ऊपर की तरफ घुमा हुआ और नीचे की तरफ घुमा हुआ, दोनों ही हालत में इसका नाम वही रहता है, नाम नहीं बदलता है। Maths में चीजें बदल जाए तो नाम नहीं बदलता है। जैसे स्ट्रेट लाइन हमने देखी थी, स्ट्रेट लाइन कुछ नीचे से ऊपर की तरफ जाती हुई भी हो सकती है, ऊपर से नीचे आती हुई भी हो सकती है, किसी भी तरफ जा सकती है। उसी तरह से ये पैराबोला नीचे से ऊपर ऊपर की तरफ यूं घूम सकता है यूं, या नीचे से ऊपर भी यूं घूम सकता है। दोनों तरह से ही इसका नाम पैराबोला ही रहेगा, ठीक है। अब इसमें देखने वाली चीज ये है कि पैराबोला कितने तरह से बन सकते हैं। कुछ समझ में आ रहा है कितने तरह से बन सकते हैं? जैसे मैंने अगर मान लो ये एक एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस बना दिया, यह वाई एक्सिस है और यह एक्स एक्सिस है, तो इसमें हमने देखा कि पैराबोला कुछ इस तरह का बना था पिछली वीडियो में, पिछले ग्राफ में जो बना था हमारा वो कुछ इस तरह का था, था ना, इस तरह का पैराबोला बना था। और हमने बोला कि इसको उल्टा भी सकते हैं, उल्टा देंगे अगर तो कैसा बनेगा, कुछ इस तरह का बन जाएगा। ग्राफ अच्छा नहीं बन रहा है मेरा, कोई बात नहीं, लेकिन समझ जाना है तुम्हें, कुछ इस तरह का बन जाता है उल्टाने से। तो इसका नाम भी पैराबोला ही है, है ना, उलट गया इसलिए उसका नाम नहीं बदल सकते हैं। और भी कोई पॉसिबिलिटी है क्या? देखो सोचने की दो तीन चीजें हैं ये। एक है कि जीरो हमेशा दो ही होंगे क्या, नंबर ऑफ जीरोस क्या हमेशा दो ही होंगे हमेशा? क्या ये दो पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेगा, या कुछ इस तरह से भी हम लोग इसको बना सकते हैं कि दो पॉइंट पे ना इंटरसेक्ट करे, दो से कम या ज्यादा पे इंटरसेक्ट करे, क्या ऐसा कर सकते हैं हम लोग?
इसके ऊपर सोचोगे सोचोगे अगले वीडियो में हम लोग इसके ऊपर बात करेंगे किस तरह से ये जो हमारा यू या पैराबोला जो बना हुआ है इसको एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे किस तरह से रख सकते हैं। ठीक है, दूसरा सोचने की बात यह है कि क्या जीरो एक नेगेटिव एक पॉजिटिव हमेशा होना चाहिए? जीरोस जो है, जीरोस क्या हमेशा एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव होंगे? क्या हमेशा ऐसा होगा? क्या ऐसा भी हो सकता है कि एक पॉजिटिव हो जाए एक नेगेटिव हो जाए? ठीक है, तीसरा सोचने की बात यह है कि क्या एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस से इसी तरह से इंटरसेक्ट करेगा? एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस से इंटरसेक्शन जो होगा क्या इसी तरह से होगा या कोई और पॉसिबिलिटी भी हो सकती है इसे? ठीक है, तीन चीजें पे हम लोग डिस्कस करेंगे, ये सारी चीजें हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, चलो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.